तो गाइस इस बार ना Flipkart में मैंने कुछ नया देखा, क्योंकि ये जो courier man I mean courier वाले भैया जो आए हुए थे उन्होंने इस पार्सल को खोल के दिखाया पूरा अच्छे से, बट मुझे अच्छा लगा। ऐसा नहीं था कि कोई भी चीज़ अगर ख़राब निकलती है तो वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, वो ख़राब को मतलब जैसा का तैसा दिखाते हैं। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि वो लोग खोल के दिखा रहे हैं। वैसा होता है पार्सलों को वो लोग खोल कर ही नहीं दिखाते हैं। तो मैं ये तो बताना भूल ही गई कि मैंने मंगाया क्या है। तो गाइस मैंने मंगाई है LED ring light. तो एक ring light तो ऑलरेडी मेरे पास थी, तो मैंने एक दूसरी ring light मंगाई क्योंकि मुझे लगा कि लाइट की थोड़ी सी और नीड थी तो होनी चाहिए, तो इसलिए वैसे मैं सनलाइट का यूज ज़्यादा करती हूँ, फिर भी मैंने एक LED LIGHT और मंगाई। इस RING light को मंगाने का एक रीजन ये भी था क्योंकि वो जो RING light मेरी थी वो ना कभी-कभी नहीं जल पाती है, तो ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम लेती है। तो उन लोगों ने कोरियल तो खोल के दिखा दिया था पर कुछ मतलब ऑन करके तो नहीं दिखाया था। सबसे पहले मैंने इसको ऑन करके देखा कि मैं स्टैंड पर लगा दूं इसको और ये नहीं जले, बट ऐसा नहीं था, बहुत ही अच्छा था। Flipkart की ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है। मीशो का इधर उधर हो सकता है पर Flipkart का बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये बहुत ही अच्छा है, RING light अच्छे से जल रही है और परफेक्टली बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो मुझे लगा कि चलो अब जल रही है तो स्टैंड को पूरा अच्छे से लगा लेते हैं। लेकिन मैंने अपना मतलब स्टैंड खोल रखा था, तो अभी आप देख सकते हैं मैं एक स्टैंड को खोल रही हूँ, पर अभी आप देखना कि मैंने ये पुराना वाला जो मेरा स्टैंड था वो मैंने इसको ओपन कर लिया, तो इतनी जल्दी ओपन हो गया था। पता है जब मैंने ये मंगाया था ना, पहले ये वाला स्टैंड जो मैंने मंगाया था, मैं इतना कंफ्यूज हो गई कि इस, इसको खोलना कैसे है, ये मुझे खोलना ही नहीं आ रहा था। तो जिस किसी ने मुझे मेरा वो वाला ब्लॉग नहीं देखा, जल्दी से जाके देखो। तो ये आप इस बार मेरा मंगाया तो मेरे तुरंत से मेरे समझ में आ गया था, पर उस बार मेरे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था आखिर इसको खोलना कैसे है, खोलना कैसे। और देखो अब मुझे याद आया कि अरे ये तो पुराना वाला है, इसको तो अभी नहीं खोल रहा है। तो ये मैंने ना अभी बंद करके रख दिया था फिलहाल, क्योंकि मैं अभी जो वीडियो है मैं अपनी सनलाइट में बनाती हूँ। सबसे गाइस सबसे परफेक्टली जो वीडियो की क्लियरिटी रहती है, लाइट है बिल्कुल बेकार रहती है। जितना सनलाइट अच्छी रहती है ना उतनी बिल्कुल भी लाइट कोई भी काम नहीं करती है। तो जितनी भी मेरी मोस्टली वीडियो मेरी सनलाइट में होती है तो सब लोग बोलते हैं क्या आप आईफोन यूज करते हो, आईफोन यूज करते हो, पर मेरा मेरी क्वालिटी फिर भी बिना आईफोन की बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि मैं सनलाइट में वीडियो शूट करती हूँ। तो ये हो गया मेरा अच्छे से LED LIGHT तैयार हो गई इसका। और मुझे ऐसा लगा कि कहीं ये टूट गया इसमें ऐसा कुछ, बट ऐसा नहीं हुआ, कुछ भी नहीं टूटा। और अब देखते हैं ये मेरे बराबर निकलती है या नहीं निकलती है। तो धीरे धीरे इसको ओपन करते हैं। ये पता है ये सबसे ज़्यादा ड्रामा रहता है इसका खोलने का, इसको खोलो अच्छे से। अब ये मेरे बराबर होने वाली है, अभी मैं चेक कर रही हूँ कि ये मेरे बराबर हुई भी या नहीं हुई है, पर अभी तक तो नहीं हुई है। अभी मुझे लग रहा मेरे बराबर तो है ही नहीं, अभी होगी, रुको जरा, अभी होगी। तो अभी इसको हम करेंगे, फिर से मैं कर रही हूँ, शायद ये मेरे बराबर हो, क्योंकि उसको RING light को मंगाई हूँ मुझे काफ़ी टाइम हो गया तो इतना मुझे याद नहीं रहा, लेकिन अभी जो मेरे बराबर हो जाएगी जब मैं इसके ऊपर लाइट लगाऊंगी। तो अभी ये सब कुछ करने के बाद ना अब, और मैं इसका प्राइस भी आपको बताने वाली हूँ ये मैंने कितने के लिए। जो पहले वाली मेरी RING light थी ना वो काफ़ी कॉस्टली है और ये वाली उससे कम पड़ी अब तो।
ये तो देखो मुझसे भी ज़्यादा ऊपर हो गई। तो ये बस मैंने इसको अच्छे से लगाया, तो ये इसका सबसे ज़्यादा मुश्किल रहता है ये इसको फिट करना, क्योंकि ये राउंड शेप में इसका जो नीचे वाला पार्ट है वो राउंड शेप में रहता है। तो जब भी अगर इसको अच्छे से नहीं कसो तो राउंड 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 घूमता रहता है। तो ये प्रॉब्लम बहुत होती है इस RING light के साथ में। मेरी RING light एकदम तैयार हो चुकी है, एकदम रेडी। अब मैं इसको जला के देखूंगी अच्छे से, लेकिन अभी इसका जो रहता है मेन मोटिव जिसको कह सकते हो अच्छे से कसना है, क्योंकि ये बिल्कुल भी अगर नहीं कसेगे ना तो ये फैल जाता है, नीचे का पार्ट इसका रहता है वो फैल जाता है। तो इसलिए अच्छे से इसको कस लो तो वो ही बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहता है। गाइस मैं बता दूं इसके प्राइस की बात, तो ये मुझे मिली है RING light बारह सौ रुपये की, बारह सौ नौ रुपये की ये मुझे मिली है RING light. लेकिन जो मेरी पहले वाली RING light है वो मेरी पंद्रह सौ कुछ और ऊपर रुपये की है, तो वो मुझे महंगी मिली, बट सेम कंपनी है बिल्कुल सेम, लेकिन अभी थोड़ा सा कम हो गया है। इसलिए मैं आपको बता दूं ये वाली RING light मुझे ओनली बारह सौ नौ रुपये की मुझे मिली है। तो मुझे काफ़ी अच्छे रेट में मिल चुकी है, पर पहले वाले में तो मैंने अच्छे खासे प्राइस मतलब डाले हुए हैं उसमें। एक चीज़ मैं और मंगाने वाली हूँ, मेरा मन कर रहा है कि मैं एक ब्लैक कलर का पर्दा मंगाऊँ पीछे लगाने के लिए, तो उससे मेरी वीडियो की क्वालिटी और ज़्यादा अच्छी आएगी और मेरी रील्स बनाने में मेरी बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी। आप लोग बताना कि क्या मुझे वो पर्दा मंगाना चाहिए, तो मैं आपको दिखा दूँ। ये वाली एलईडी RING light मैंने मंगाई है इस वाली कंपनी की, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। अगर आपको अच्छी लगे तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं अगर आप लोग मेरी तरह भी वीडियो शूट वगैरह करते हो तो। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और आप लोग जल्दी से बताना क्या मुझे ट्राई करना चाहिए, तो आप लोग बताओगे तो जल्दी से पता चलेगा। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को subscribe कर दो, और फेसबुक पर अगर ये वीडियो मेरी देख रहे हैं तो जल्दी से यार फॉलो कर दो। और आप लोग प्लीज़ स्टार बटन को दबा दिया करो, आप लोग दबाते हो तो बहुत अच्छा लगता है।